दोस्तों, अगर आपको mutton खाना पसंद है तो आपको मेरी ये स्पेशल Mutton Masala की रेसिपी को एक बार ट्राई जरूर करना चाहिए। वैसे तो मैंने आपके साथ mutton की बहुत सारी रेसिपीज को शेयर किया है, लेकिन इस Mutton Masala की बात ही कुछ और है। और अगर आपने एक बार मेरा ये स्पेशल Mutton Masala घर पे बना दिया तो आप बाकी सारी रेसिपीज को भूल जाएंगे और यही वाली Mutton Masala की रेसिपी को बार-बार बनाएंगे। अब ये स्पेशल Mutton Masala बनाने के लिए सबसे पहले तो हम mutton को marinate करेंगे और सबसे पहली चीज जाएगी इसके अंदर अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और हरे धनिए का पेस्ट। मैंने यहाँ पे टोटल आधा कप का इस्तेमाल किया है और ये सारी की सारी क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसी के साथ में हम इस्तेमाल करेंगे एक बड़ा चम्मच Mutton Masala का। ये मेरे घर का बना हुआ Mutton Masala है, लेकिन आप बाजार से लाए हुए mutton के मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ में मैं एक चम्मच इस्तेमाल करूंगा Degi Mirch का। यहाँ पे मैं बड़ा चम्मच इस्तेमाल कर रहा हूँ और साथ में हम लोग को इस्तेमाल करना है एक बड़ा चम्मच नमक का। बस इसके अलावा हमें कुछ भी ऐड नहीं करना। यहाँ पे हम लोग के स्पेशल Mutton Masala का जो marination है बिल्कुल बन के तैयार है। तो अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और अब आप देख सकते हैं किस तरीके से mutton पे marination बढ़िया से चढ़ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, ज़्यादा देर के लिए नहीं, हम लोग इसको रख सकते हैं एक घंटे के लिए या फिर दो घंटे के लिए, और या फिर जब तक आप ग्रेवी बना रहे हैं तब तक mutton को marinate होने दीजिए। इसको रखते हैं हम साइड में और अब हम बनाते हैं Mutton Masala की ग्रेवी को। लेकिन ग्रेवी बनाने के पहले आप एक छोटा सा काम कर दीजिए कि आप एक बोल के अंदर ऐड कर दीजिए एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर के। ये जो मसाले हैं हम इन्हें पहले से ही भिगो के रख देंगे और हम भिगोएंगे किस में, हम भिगोएंगे इसको पानी में। दोस्तों आज की जो मेरी स्पेशल Mutton Masala की रेसिपी है, इसको खाने के बाद आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे मैंने कोई भी ऐसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है जिससे आपको एसिडिटी हो। मैंने यहाँ पे पानी के अंदर मसालों को भिगो दिया और इन्हें कम से कम पंद्रह मिनट के लिए मैं भीगा रहने दूंगा। अब स्पेशल Mutton Masala की ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पे तो हम Pressure Cooker का इस्तेमाल करेंगे जिससे जल्द से जल्द काम हो जाए। और यहाँ पे सबसे पहली चीज हम ऐड करेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल को हम साड़ लेंगे अच्छी तरीके से और गर्मा-गर्म तेल के अंदर थोड़े से खड़े मसाले ऐड करेंगे, जिसके अंदर होगा सबसे पहले तो हरी वाली इलायची और काली वाली इलायची। आठ आपको लेनी है हरी वाली इलायची, चार लेनी है काली वाली इलायची। इनको सिलबट्टे की मदद से कूटना है हल्का सा, जिससे खुल जाए। आधी चम्मच मैंने जायफल का इस्तेमाल किया है और साथ में थोड़ी सी काली मिर्च है, थोड़ा सा तेज़ पत्ता है। चार से पाँच आपको सूखी वाली लाल मिर्च का इस्तेमाल करना है। एक बड़ा चम्मच मैंने शाही जीरे का इस्तेमाल किया है। चार से पाँच आप लौंग ले लीजिएगा और एक बड़ी दालचीनी ले लेंगे। इन सभी खड़े मसालों को ऐसा तेल में ऐड कीजिएगा कि ये आराम से पके। बहुत ज़्यादा आपका तेल गर्म नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। मैंने मसालों को 10 से 15 सेकेंड बढ़िया तरीके से पकाया। अब मैं इसके अंदर ऐड करूंगा स्लाइस करी हुई प्याज। लेकिन प्याज को जब आप स्लाइस करें तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखिएगा, थोड़ा सा मोटा रखिएगा। और यहाँ पे क्वांटिटी कितनी ली है, मैंने पांच बड़े साइज की प्याज का इस्तेमाल किया है। अब Mutton Masala बना रहे हैं तो भुनाई तो बहुत ही अच्छी तरीके से होनी चाहिए। यहाँ पे मैंने कम से कम 10 से 12 मिनट प्याज को अच्छी तरीके से भूना। जैसे कि आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार फैला लेंगे और फैलाने के बाद सीधा इसके ऊपर ऐड कर देंगे मैरिनेटेड mutton को। अब जितना भी मैरिनेटेड mutton है मैंने एक बार में ऐड कर दिया। प्याज के ऊपर ऐड किया इस वजह से ताकि प्याज गलना शुरू हो जाए और इस तरीके से आपके Mutton Masala की ग्रेवी का जो टेक्सचर आएगा बहुत ही जबरदस्त आएगा। हमने यहाँ पे भुनाई शुरू कर दी है एकदम हाई फ्लेम पे। पाँच मिनट भुनाई करने के बाद मैं इसके अंदर एक बढ़िया सी चीज़ ऐड करने वाला हूँ। यहाँ पे मेरी स्पेशल रेसिपी के अंदर हम क्या करेंगे, पंद्रह से बीस टुकड़े लेंगे लहसुन के, सिलबट्टे पे उन्हें कूट लेंगे और कूटने के बाद हम इसको mutton के अंदर ऐड कर देंगे। इस तरीके से आपकी ग्रेवी में जो टेक्सचर आएगा और साथ में लहसुन mutton के साथ पकने में जो फ्लेवर देंगे, आपको खाने में बहुत ही ज्यादा मजा आ जाएगा। हमने कुटे हुए लहसुन को mutton के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया और फिर हम लोग ने पाँच मिनट के लिए भुनाई और करी। अभी तक टोटल हम लोग ने दस मिनट तक भुनाई कर चुके हैं। अब जैसी दस मिनट बढ़िया तरीके से आपका mutton भुन जाए तब आपको क्या करना है, जो मसाले हम लोग ने पानी में भिगो के रखे थे हमें वो ऐड कर देना है। गैस की फ्लेम को ना मैंने छेड़ा है, मीडियम भी नहीं किया, लो भी नहीं किया, अभी तक बिल्कुल हाई फ्लेम पे चल रही है और बढ़िया तरीके से अब आप mutton को भूनना शुरू कीजिए। यहाँ से आप mutton को कम से कम दस मिनट भूनिएगा ताकि mutton में बढ़िया सा कलर आए। और अगर आपको लगे तो आप थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक बढ़ाया है और देख सकते हैं आप mutton भुनने लगा है, मसाला जो है वो गाढ़ा होने लगा है और यही तो चाहिए था हमें Mutton Masala बनाते टाइम। आज जो मैंने mutton का इस्तेमाल किया है ये खस्सी बकरे का mutton है, यानी कि इसके अंदर चर्बी तो बहुत ही ज्यादा है और अलग से ये लोग चर्बी भी डालते हैं और पीसेस के साइज भी आज बहुत ही बड़े रखे हैं मैंने। तो अगर आपने कभी खस्सी बकरा खाया है तो मेरे को जरूर बताइएगा और नहीं खाया है तो भी बताइएगा। यहाँ पे मैंने भुनाई कर ली है दस मिनट तक और टोटल मैंने बीस मिनट भुनाई करी है। जैसे कि आप देख सकते हैं mutton देखने में बहुत ही लाजवाब दिख रहा है दोस्तों, आप वीडियो में देख सकते हैं। उसी के साथ में हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। हरा धनिया बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और मैं एक बार हरा धनिया ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से मिला लूंगा। नली भी मैंने काफी ज्यादा बड़ी रखी है आज की वीडियो के लिए, क्योंकि भाई मेरे घर का स्पेशल Mutton Masala बन रहा है तो दिखने में तो बढ़िया होना ही चाहिए। अब बात करते हैं कि सबसे जरूरी चीज, हम इसको पकाएंगे कैसे। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, दिखने में ये खूबसूरत है लेकिन अब इसके अंदर गर्मा गर्म पानी ऐड करना पड़ेगा। अब आप Mutton Masala में इतना पानी ऐड कीजिए कि जिससे mutton के सारे पीसेस अच्छी तरीके से मसाले से ढक जाए। ऐसा क्यों करना है हमें? क्योंकि प्रेशर कुकिंग के टाइम पे हम लोग का जो पानी है वो थोड़ा सा रिड्यूस होगा। उसी के साथ में जब ये mutton अच्छी तरीके से पक जाएगा तब इसकी ग्रेवी गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। और Mutton Masala को सही तरीके से पकाने का तरीका क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले सीटी तो हमें दे देनी है बिल्कुल हाई फ्लेम पे। मैंने गैस को एकदम तेज कर दिया और एक सीटी आने का इंतजार किया। पाँच मिनट के अंदर ये सीटी आ जाएगी। उसके बाद मैंने गैस को बिल्कुल धीमा कर दिया और 20 मिनट तक Pressure Cooker को गैस पे चढ़ा रहने दिया। एकदम धीमी आंच पे पकाना है दोस्तों 20 मिनट तक के लिए और उसके बाद Pressure Cooker को उठा के साइड में रख देना है, अच्छी तरीके से ठंडा होने देना है और यहाँ पे आपका स्पेशल Mutton Masala बनके बिल्कुल तैयार है। दोस्तों ये Mutton Masala दिखने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। हम लोग ने खस्सी वगैरह का इस्तेमाल किया है, काफ़ी ज़्यादा चर्बी है तो भाई रोगन काफ़ी आया है। तो हम लोग ने क्या किया, एक बार इसको अच्छी तरीके से मिलाया और अब आप ये मसाला देखिए बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि ये पतला है, लेकिन अब ये टाइम के साथ थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा जैसे ही mutton सेट होगा। और साथ में नलिया भी बहुत ही बढ़िया लग रही है। लेकिन क्या करना है, अभी हमें गैस को चालू कर देना है और उसके अंदर ऐड करना है हमें भुनी हुई कसूरी मेथी का पाउडर। मैंने एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी को तवे पे भूना, उसके बाद हाथों से उसका बढ़िया सा पाउडर बना दिया और साथ में एक चुटकी भर ऐड करेंगे हम घर का बना हुआ सिलबट्टे पे पिसा हुआ गरम मसाला। बस एक चुटकी ऐड करना, उसके अलावा हमें कुछ भी ऐड नहीं करना। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको दो से तीन मिनट गैस बंद करके ठंडा होने देंगे। दोस्तों बहुत ही ज्यादा लजीज है हम लोग का ये Mutton Masala. और जो हम लोग ने लहसुन के टुकड़े ऐड किए थे ना बीच में, वो इतनी बेहतरीन तरीके से पके हैं कि ग्रेवी में अपना पूरा टेक्सचर दे रहे हैं। और साथ में नली को देख सकते हैं आप, क्या जबरदस्त तरीके से पकी हुई है। तो मैंने तो इसको एक बढ़िया से प्लेट में निकाल लिया। अब जो मैं इसको ग्रेवी डाल रहा हूँ उसको देखो आप, कितनी ज़बरदस्त लग रही है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी हम लोग का यहाँ पे Mutton Masala बनके तैयार हो चुका है। और ये Mutton Masala काफ़ी ज़्यादा गर्म था, लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ ये कितनी अच्छी तरीके से गला हुआ है। तो मैंने एक चाप का पीस उठाया और ये चाप का पीस बहुत ही ज़्यादा गर्म तो था ही, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार था दोस्तों। अच्छी तरीके से गला हुआ है। Mutton Masala की रेसिपी हो चुकी है भाई कंप्लीट। कैसी लगी आपको रेसिपी मेरे को बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। यूट्यूब पे देख रहे हो, फेसबुक पे देख रहे हो या देख रहे हो आप इंस्टाग्राम पे, हर जगह मैं आपको Chef Aman Bisaria के नाम से मिलूंगा, तो मेरे को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो हम फिर मिलते हैं नई नई और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ दोस्तों। तब तक के लिए गुड बाय।